तो दोस्तों, भारत के हथियारों की खरीदारी और वेस्टर्न मीडिया में इसे लेके हेडलाइन बनना का रिश्ता जो है वो उसी तरीके का रिश्ता है जिस तरीके का रिश्ता शोले मूवी में जय और वीरू के बीच में था। और दोस्तों, भारत के तरफ से अगर कोई बड़े रशियन हथियारों को परचेस किया जाता है तो इस रिश्ते में दरार नहीं आता है, बल्कि ये रिश्ता और मजबूत होता है, क्योंकि दोस्तों तब ये जो हेडलाइन बनने का चर्चा है ये और तेज रफ्तार में होता है और एक तरीके से इस हेडलाइन से वेस्टर्न मीडिया के जलन, चिड़न और वेस्टर्न मीडिया के परेशानी भी झलक के बाहर आता है। और हाल ही में जब भारत के तरफ से 12 एडिशनल सुखोई 30 MKI एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेके जानकारी दिया गया तो ऐसे कैसे हो सकता है कि जय कुछ करे और बीरू के द्वारा उसे लेके कोई रिएक्शन ना आए। मतलब वेस्टर्न मीडिया इसे कैसे अपने हेडलाइन ना बनाए, इसे ये तो हो ही नहीं सकता था। और दोस्तों, वेस्टर्न मीडिया अपने स्वभाव के स्वरूप भारत के इस हथियारों के डेवलपमेंट को लेके भी चर्चा शुरू कर दिया है। हाल ही में ब्रिटेन के जेंस मीडिया हाउस के तरफ से इसे एक बहुत बड़े आर्टिकल के रूप में पब्लिश करते हुए ये दावा किया गया है कि डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, जो कि मिनिस्टर ऑफ डिफेंस मतलब राजनाथ सिंह के नेतृत्व वाला एक संस्था है, उसके तरफ से 12 एडिशनल सुखोई 30 MKI एयरक्राफ्टों के किट को खरीदने को लेके हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को एक एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी जारी किया है। और दोस्तों, ये एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी असल में 15 सितंबर के दिन जारी हुआ है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि हाल ही में जो minister of defence Rajnath Singh के द्वारा 45,000 करोड़ मतलब 5.5 बिलियन डॉलर के हथियारों के खरीदारी को लेकर अनुमति दिया गया है, उसी में ही ये 12 एडिशनल सुखोई 30 MKI एयरक्राफ्टों के अनुमति भी शामिल है। दोस्तों, आप लोगों को जान के रखना चाहिए कि अनुमति असल में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को दिया गया है, मतलब ये हथियार का परचेस डायरेक्टली एयरफोर्स के लिए रशिया से नहीं किया जाएगा, बल्कि बीच में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के तरफ से रशिया से इन एयरक्राफ्टों के किट को हासिल किया जाएगा और इन किटों का इस्तेमाल करते हुए ही इन एयरक्राफ्टों को हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड भारत में निर्माण करेगा। अब वैसे अगर देखा जाए तो ये 12 एडिशनल सुखोई 30 MKI एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर चर्चा आज से 3 साल पहले से ही हो रहा था, जब भारत और चाइना के बीच में लद्दाख में लड़ाई चल रहा था। और दोस्तों, उसी दरमियान ये डिसाइड किया गया था कि भारत अपने बेड़े के क्रैश हो चुके सुखोई 30 MKI एयरक्राफ्टों के जगह को भरने के लिए इन एयरक्राफ्टों को परचेस करेगा। पर उसके बाद साल 2022 में रशिया और यूक्रेन के बीच में लड़ाई शुरू हो गया और उसके कारण भारत इन हथियारों को खरीदने के तहत आगे नहीं बढ़ सका। हालांकि दोस्तों, एक समय तक माना जा रहा था कि इन एयरक्राफ्टों को भारत और परचेज नहीं करेगा, लेकिन फिर से एक बार भारत के तरफ से ये एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी जारी करते हुए ये साफ कर दिया गया है कि भारत किसी भी तरीके के वेस्टर्न देशों के कोई भी प्रेशर में नहीं आएगा और भारत के जरूरतों को जिस तरीके से पूरा करना है उसी तरीके से भारत अपने जरूरतों को पूरा करेगा। अब दोस्तों, जेंस मीडिया हाउस के रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी असल में आज से 4 साल पहले जारी हो गया था और भारत इन 12 एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े के क्रैश हो चुके सुखोई 30 MKI एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने के लिए और 2 एडिशनल टेस्ट एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल करने के लिए खरीद रहा है। और वहीं पे दोस्तों ये भी दावा किया जा रहा है कि ये जो 12 एयरक्राफ्ट है ये असल में बेड़े के पुराने हो चुके मिग 21 एयरक्राफ्टों का जगह भी लेगा और एग्जिस्टिंग बेड़े को भी एक तरीके से सपोर्ट देगा। दोस्तों, अगर इंडियन एयरफोर्स के स्ट्रक्चर को देखा जाए तो इंडियन एयरफोर्स के एक जो स्क्वाड्रन होता है उसमें करीबन 18 से 20 एयरक्राफ्ट रहता है। अब 12 एडिशनल एयरक्राफ्टों को खरीदने का मतलब यह है कि इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में करीबन 2/3 स्क्वाड्रन का एडिशन होगा, मतलब इससे इंडियन एयरफोर्स के स्ट्रेंथ में थोड़ा बहुत मजबूती तो अवश्य आएगा। अब दोस्तों अगर देखा जाए तो इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में ऑलरेडी 260 से दो सौ बासठ Sukhoi thirty MKI aircraft service में है। हालांकि इंडिया के द्वारा करीबन दो सौ बहत्तर सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों को परचेस किया गया है और बताया जाता है कि इनमें करीबन 10 एयरक्राफ्ट बीते 10 से 15 साल में क्रैश हो चुका है या फिर कुछ कारणों के वजह से इतने बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो चुका है कि ये और सर्विस के लायक नहीं है। अब दोस्तों इन एयरक्राफ्टों को खरीद के असल में उन्हीं एयरक्राफ्टों के कमी को दूर किया जाएगा और साथ में इंडियन एयरफोर्स में जो दो सौ बहत्तर सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्ट होना था उस जगह को भी पूरा करना है। पर दोस्तों वेस्टर्न मीडिया में अब इसे एक बहुत बड़ा चर्चा का विषय इसलिए बनाया गया है क्योंकि कई सारे वेस्टर्न मीडिया को ये लग रहा था कि रशिया और यूक्रेन के लड़ाई के बाद जो रशिया के ऊपर प्रतिबंध लगाया गया है उसके कारण भारत रशिया के हथियारों की खरीदारी से दूर रहेगा। हालांकि एस फोर हंड्रेड के डिलीवरी के समय ही यह साफ हो चुका था कि भारत किसी भी तरीके से वेस्टर्न देशों के प्रेशर में आने वाला है नहीं। पर जब बारह सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों की खरीदारी को एक तरीके से ठंडे बस्ते में डाल दिया गया था तब कई सारे वेस्टर्न मीडिया हाउस इससे काफी खुश हुआ था क्योंकि उन्हें लग रहा था कि भारत एस फोर हंड्रेड तो खरीद लिया लेकिन और बाद में कोई हथियार खरीदने नहीं जाएगा। पर बारह सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों के ऑर्डर को अप्रूवल देने के बाद एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इन वेस्टर्न मीडिया के ऊपर भारत के द्वारा एक बहुत बड़ा तमाचा जड़ा गया और इस तमाचे का जो निशान है ये कई सालों तक इन वेस्टर्न मीडिया के गाल पे रहेगा। और इन्हीं कारणों की वजह से अब कई सारे मीडिया हाउस में इसे एक प्रमुख आर्टिकल के रूप में दिखाया जा रहा है। जबकि दूसरी तरफ आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इन एयरक्राफ्टों को भारत हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से खरीद रहा है, जिसका मतलब यह है कि ये एयरक्राफ्ट भारत में बनेगा, जिससे कि मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को भी मजबूती मिलेगा। हालांकि जो सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों को भारत के द्वारा अब तक परचेस किया गया है वो भी भारत में ही हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड में ही बना था, लेकिन इन बारह एयरक्राफ्टों के ऑर्डर के साथ साथ एक तरीके से जो सुपर सुखोई प्रोजेक्ट है उसके ऊपर भी रोशनी पड़ रहा है और माना जा रहा है कि इन बारह एयरक्राफ्टों के साथ भारत के द्वारा सुपर सुखोई प्रोजेक्ट को भी शुरू कर दिया जाएगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि वेस्टर्न मीडिया के अंदर भारत के सुखोई थर्टी एयरक्राफ्टों की खरीदारी को लेकर इतना अधिक हल्ला क्यों मचा हुआ है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त, किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।